Hello students, welcome to Mind Nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो उम्मीद कर रहा हूं कि आप लोगों की पढ़ाई बढ़िया से चल रही होगी और बहुत जल्द शायद एक या दो दिन के अंदर ये चैप्टर मैं फिनिश करने वाला हूं। मैं फिर से आप सब लोगों से कह रहा हूं, मेरे को बताएं कि नेक्स्ट सब्जेक्ट मैं कौन सा स्टार्ट करूं, ठीक है ना। अब ये चैप्टर नंबर I think 10 है, ठीक है, 11, 12, 13 तीन रह गए हैं, ठीक है। इससे पहले 9 कर लिया हम लोगों ने, तो वो तीन चैप्टर मैं कोशिश करूंगा कि अगले दो दिन के अंदर निपटा दूं। तो मेरे को बताएं कि अगला सब्जेक्ट कौन सा स्टार्ट करना है। क्लियर है? बहुत जल्दी सब बच्चे कमेंट करें। मैं आज ही कोशिश करूंगा एक पोस्ट डाल दूं जिसमें मैं आप लोगों की वोटिंग ले सकूं कि सबसे ज्यादा बच्चे किसमें दिक्कत आ रही है बच्चों को, और मैं उसी सब्जेक्ट को फिर पढ़ाना स्टार्ट करूंगा अगला सब्जेक्ट जैसे ही ये खत्म होगा। क्लियर है? तो आओ स्टार्ट करते हैं हम लोग। Chapter number 10, analgesic and anti inflammatory agents. Analgesic क्या होते हैं? पेन किलर्स होते हैं। Analgesic क्या होते हैं? पेन किलर्स होते हैं, ठीक है ना। They are pain killer, जो दर्द को मारेंगे, ठीक है ना। पेन किलर जो दर्द कम करते हैं। और एंटी इंफ्लामेटरी, इंफ्लामेशन क्या होता है? जो एक तरह से ऐसा समझ लो कि जब कोई हाथ खाल जैसे ऊपर जल जाती है ना, तो उसमें दर्द भी होता है, सूजन भी होता है, लाल भी पड़ जाता है। इन सब कंबाइंड चीजों को हम लोग इंफ्लामेशन कहते हैं, ज्वलनशील, जलता हुआ, ठीक है ना। ये चीजें कब होती हैं? इंफ्लामेशन क्या होता है, क्यों हो जाता है हमारी बॉडी के अंदर, अंदर क्यों होता है? ऊपर तो बात समझ में आई। देखो होता क्या है, जब आप किसी से लड़ाई लड़ते हैं, बात समझना, तो लड़ाई लड़ने के बाद आप जीत गए, भले आपने उसको मार दिया, लेकिन क्या आपका शरीर में चोट नहीं आई है? आपके शरीर में भी चोट आ गई है। उस चोट को फिर आप ठीक करोगे। ठीक यही होता है जब हमारी बॉडी में कोई इन्फेक्शन हो जाता है, हमारी बॉडी उससे लड़ती है। उस लड़ाई के दौरान हमारी बॉडी में भी कुछ नुकसान होते हैं, ठीक है। तो वो नुकसान थोड़ा अलग अलग तरीके के होते हैं, वो कंबाइंड इफेक्ट हम लोग क्या कहते हैं, इन्फ्लेमेशन कहा जाता है। और उसी को कम करने के लिए क्या है, एजेंट है। यानी सीधी बात है, बॉडी में इन्फेक्शन मतलब इन्फ्लेमेशन। इन्फ्लेमेशन तभी होगा जब लड़ाई होती है। लड़ाई कब होगी? जब बॉडी में इन्फेक्शन होता है, ठीक है। तो टोटल तीन चीजें हैं इस टॉपिक में जो हमारे पास पार्ट ए आएगा, that is your narcotic analgesic, ठीक है ना। इसके अंदर सिर्फ morphine analogues, मॉर्फिन और उससे मिलती जुलती चीजें, कोई पर्टिकुलर नाम नहीं दे रखा है, तो हम मॉर्फिन को ही पढ़ेंगे। नारकोटिक क्यों कहा गया है बच्चों? नारकोटिक का मतलब होता है ऐसी मेडिसिन जिनको खाने के बाद दर्द में तो आराम पड़ जाएगा, लेकिन आप सो भी जाओगे, आपको सुला देगी, सेडेशन का असर करती है, यानी कि नींद लेके आएगी। Then अगली हेडिंग है हमारे पास narcotic antagonist. बस इतना ही लिख के कोर्स में छोड़ दिया गया है, अंदर क्या कोई ड्रग नहीं बोला गया है। लेकिन इसके अंदर जो सबसे ज्यादा कॉमन इस्तेमाल होने वाले ड्रग है वो है नेलोक्सोन और नेल्ट्रिक्सोन। हम इसको थोड़ा सा पढ़ लेंगे। बाद बाकी NSAID, non steroidal anti inflammatory agent, ये हमारे दे रखे हैं, इनको हम डिटेल में समझेंगे भी और करेंगे भी।
क्लियर है? शुरू करें, आ जाइए। तो analgesic and anti inflammatory agents हमारा हेडिंग है। सबसे पहले हम बात करेंगे मॉर्फिन की, morphine analogues की। क्या है ये मॉर्फिन या morphine analogue, यानी उससे मिलती जुलती चीजें। Morphine is a pain medication, दर्द को कम करेगी, of the opiate family. Opiate मतलब ओपिएट एक फैमिली है, ठीक है ना, प्लांट की फैमिली का नाम ओपिएट है। इसके अंदर ओपियम निकलती है, उसके अंदर क्या निकलती है? ओपियम, है ना, भांग वगैरह टाइप की चीजें निकलती हैं। That is found naturally in dark brown resinous. Resinous मतलब क्या होता है? प्लांट के अंदर जो गाढ़ा गाढ़ा सा निकलता है, लिक्विड ऐसा जो गाढ़ा चिपचिपा सा रहता है, उसको हम रेजाइनियस बोल देते हैं। फ्रॉम the Poppy plant, उस प्लांट का नाम क्या है? पॉपी। इसी से भांग या अफीम भी बनती है, उसी में एक कैटेगरी मॉर्फिन की होती है, ठीक है। इस प्लांट का साइंटिफिक नेम क्या है? पेपेवर सोमनीफेरम, है ना, साइंटिफिक नेम। समझते हो scientific name? Good. It can taken orally और इंजेक्टेड, इसको हम ओरली लेते हैं या इंजेक्ट कर लेते हैं। It act directly on the central nervous system, ये सीधा सीधा हमारे दिमाग में असर करती है ना। <laughs> देखा मूवीज वगैरह में ऐसे करते हैं ना ये लोग, उसमें मॉर्फिन तो नहीं होती है लेकिन मॉर्फिन के भाई लोग होते हैं, ठीक है, मतलब उसी की फैमिली से बिलोंग करते हैं। टू इंड्यूस एनाल्जेसिया, ये क्या करता है? दर्द नहीं होता है ना। कभी देखा तुम लोगों ने दारू पी के कुछ लोग होते हैं ना, बवाल करते हैं और मार बहुत पड़ती है, लेकिन उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता है। फर्क कब पड़ता है? जब अगले दिन दारू उतर जाती है उन लोगों की, तब उन्हें लगता है कि यहाँ दर्द हो रहा है, वहां दर्द हो रहा है ना। चलो आते हैं, शादी ब्याह में ज्यादातर ऐसा हो जाता है। It act directly on central nervous system, ये सीएनएस पे काम करते हैं। टू इंड्यूस एनाल्जेसिया, एनाल्जेसिया मतलब दर्द निवारण, एनाल्जेसिया लिख लो, दर्द निवारण। एंड आल्टर, आल्टर मतलब बदल देते हैं perception and emotional response to pain, यानी कि अभी मैंने दवाई नहीं खा रखी है तो मैं चूटी काट रहा हूँ, लग रहा है मेरे को, अब मैंने क्या कर लिया, मॉर्फिन ले ली है, तो चूटी काट रहा हूँ, मेरे को लग नहीं रहा चूटी काट रही है, मेरा परसेप्शन कि कितना दर्द हो रहा है समझ में नहीं आ रहा है, ठीक है, उसको बदल देता है ये। Physical and physiological dependence, physical and psychological dependence and tolerance may develop with repeated administration. अगर डॉक्टर, एडमिनिस्ट्रेशन मतलब डॉक्टर बार बार किसी को मॉर्फिन देता है तो एक तो फिजिकली उसको डिपेंड होगा, क्योंकि नशे एक तरह का नशा है ना, ये सुलाता है, नशा करता है, उसके ऊपर डिपेंड हो सकता है, ऐसी संभावना है इसमें, ठीक है ना। तो इसको डॉक्टर बड़ी ही देख रेख में और सूझबूझ करके ही देता है, ठीक है। It can be taken for both acute pain, तीव्र पेन, एक्यूट बताया था मैंने, तीव्र बहुत तेज हो रहा हो, एंड क्रोनिक पेन, है ना, बहुत लंबे समय का दर्द हो, उसमें भी इस्तेमाल होता है। And is frequently used, frequently मतलब अक्सर यूज होता है pain from myocardial infarction, heart वाली प्रॉब्लम जो आ गई, ठीक है। किडनी स्टोन, किडनी का स्टोन बहुत से लोग जानते हो कि बहुत भयानक होता है। एंड ड्यूरिंग लेबर, जिस समय बच्चा हो रहा होता है उस समय भी इसका इस्तेमाल कर लिया जाता है।
Morphine can be administered by, है ना, डॉक्टर कहता है कि खाइए, कहां से, मुंह से खाइए, या जरूरत पड़ेगी तो इंजेक्शन लगा देंगे। कब लगता है इंजेक्शन? जब ऑपरेशन के बाद एनेस्थीसिया में पेशेंट बेहोश होता है तब इंजेक्शन के थ्रू दिया जाता है ताकि दर्द भी ना हो, सोता भी रहे। Into muscles by injection under the skin, skin के अंदर दिया सकता है। इंट्रावीनसली आईवी नसों में दिया जा सकता है। Injection into the space around the spinal cord, spinal cord के आसपास भी दिया सकता है, या रेक्टली, रेक्टल मतलब रेक्टम, एनस का पार्ट है ना, जो हमारा एनल पार्ट होता है वहां के अंदर की तरफ छेद करके इसको, मतलब अंदर तरफ से डाल करके इंजेक्शन दे दिया जाता है। Its maximum effect is reach about 20 minute, 20 minute में इसका असर लगभग लगभग आ जाता है when administered intravenously, अगर आईवी देंगे, और लगभग लगभग 1 घंटा लग जाता है अगर हम इसे मुंह से टैबलेट खा रहे हैं। वाइल जबकि the duration of its effect is 3 to 7 hour, इसका जो ड्यूरेशन है इफेक्ट का वो 3 से 7 आवर का है। Long acting formulation of morphine are available as MS Contin. जो लंबे लॉन्ग एक्टिंग है, जो लंबे समय तक काम करते हैं, उसमें जो मार्केट में अवेलेबल है उसका नाम क्या है? MS Contin, Cardian, ठीक है, एंड अदर ब्रांड नेम, कुछ और भी ब्रांड नेम है जो मार्केट में अवेलेबल है। तो ये कुछ बेसिक बातें मॉर्फिन की, या मॉर्फिन से मिलते जुलते लोगों के बारे में ये कुछ बेसिक बातें थी, ठीक है ना। morphine analogue जो उसके अनुरूप है। केमिकल नेम एंड स्ट्रक्चर इसका अपने कोर्स में नहीं है, थोड़ा सा हैवी है, कई सारी बॉन्डिंग है, तो मैंने लिख दिया है, इसको हम बाद में डिस्कस करेंगे क्योंकि कई सारे बॉन्ड यहाँ जुड़ रहे हैं तो इसको समझने समझाने में थोड़ी दिक्कत आएगी, है ना। 4A 13A, तो इसको फिर मैं बाद में जब IUPC कराऊंगा तो इसका नाम को भी ले लेंगे और इसको भी हम डिटेल में डिस्कस कर लेंगे। अभी फिलहाल छोड़ देते हैं इसको, जो लोग करना चाहते हैं इसको कर सकते हैं, अपनी तरफ से थोड़ा सा दिमाग लगा सकते हैं। आगे आते हैं, यूज की बात करें, morphine is used to relieve moderate to severe pain. Moderate ठीक ठाक से बहुत ज्यादा खतरनाक पेन हो रहा हो उसमें भी ये काम करेगा। स्टेबिलिटी स्टोरेज, ठीक है, morphine solution should be preferably be stored at room temperature. Solution को हमें रूम टेम्परेचर में ही रखना है। क्यों? इसका सॉल्यूशन होता है, अगर उसे बहुत लो टेम्परेचर पर रख दिया तो प्रेसिपिटेट हो सकता है। प्रेसिपिटेट का मतलब उसके अंदर सॉलिड बन के चीजें बाहर निकल के आना स्टार्ट हो, जो दवाई है वो सॉलिड में बदल जाएगी। और अगर उसे हाई टेम्परेचर में रख दिया तो उसका जो पानी है वो उड़ जाएगा, पानी उड़ जाएगा तो दवा जो है वो गाढ़ी हो जाएगी, यानी कि उसका कंसंट्रेशन, सांद्रता बढ़ जाएगी और वो वाला इंजेक्शन नुकसानदायक हो सकता है। क्लियर है? तो हमें इसे रूम टेम्परेचर पर रखना है, ना बहुत लो टेम्परेचर पे ना बहुत हाई टेम्परेचर पे। ओके, आगे आते हैं।
फॉर्मुलेशन की बात करें तो टैबलेट, इंजेक्शन और ओरल सॉल्यूशन तीनों के रूप में ये मार्केट में अवेलेबल है, ठीक है। और बात करें अगर टैबलेट, ठीक है, ब्रांड नेम की बात करें तो एविनजा, कार्डियन, मॉर्फा, बॉन्ड और रॉक्सानॉल के नाम से मार्केट में ये अवेलेबल है। क्लियर है? तो ये हो गया हमारे पास मॉर्फिन और उसके एनालॉग्स, ठीक है, एक ही था इसके अंदर। नेक्स्ट देखते हैं बी, नारकोटिक एंटागोनिस्ट। सिर्फ इतना ही हेडिंग है, इसके अंदर कुछ नहीं दे रखा है, तो इसके बारे में जनरल बातें समझते हैं आखिरकार ये है क्या। नारकोटिक मैंने बता चुका हूं नारकोटिक क्या चीज है। नारकोटिक जो वो दवाइयां जो नशा करती हैं, वो चीजें जो नशा करती हैं उसकी काट है ये, उसको रोकने में काम आएगा। यानी सीधी सी बात है, कोई आदमी दारू बहुत पी रहा है तो डॉक्टर उसकी दारू कैसे छुड़ाएगा? अब शाम को उसको दारू चाहिए, दारू नहीं मिलेगी तो बीपी उसका ऊपर नीचे होने लगता है, शरीर में उलझन पैदा हो जाती है। उस उलझन को कम करने के लिए डॉक्टर क्या करेगा, ये जो दवा होती है इसको देता है, इससे हल्का सा नशा होता है जिससे उसकी उलझनें दूर होती हैं। मतलब जो आदमी सुधरना चाहता है, जो दारू छोड़ना चाहता है, जो नशा छोड़ना चाहता है, उनके केस में ये दवाइयां काम करती हैं। बात समझ में आ रही है? ओके, देखते क्या करते हैं ये एन ओपियाइड, या फिर ये कहो कि नशा जो नशा किया है वो ओवरडोज हो गया है तो ये काम करेगी। एन ओपियोइड, ओपियोइड यानी उसी प्लांट की बात हो रही है, या नारकोटिक कह लो, एंटागोनिस्ट जो उसकी काट करेगा यानी कि उसको रोकेगा, और ओपियोइड रिसेप्टर एंटागोनिस्ट यानी कि जहां पर वो रिसेप्टर, ये नशे वाला भांग अफीम गांजा जहां जाके जिस रिसेप्टर पे काम करते थे उस रिसेप्टर को ब्लॉक करेगा। Is a receptor antagonist, उसको रोकता है, that acts on one or more of the opioid receptor. जो ओपियोइड के रिसेप्टर है हमारी बॉडी में, जो ओपियोइड को रिसीव करते हैं और उसके बाद हमें नशा हो जाता है, उन रिसेप्टर को ही ब्लॉक कर देगा। अब खाएंगे भी तो एक्ट करने की जगह नहीं मिलेगी, तो नशा नहीं होगा। यानी कि क्या मतलब हो गया यहाँ पर कि आप नशा करने के लिए दारू पी रहे हो, आपने दवा खा रखी है ये, ठीक है, रिसेप्टर पहले भर गए हैं सारे, आप दारू पियोगे नशा करोगे, वो रिसेप्टर, वो नशे वाले मॉलिक्यूल इन रिसेप्टर को पकड़ ही नहीं पाएंगे, ये भरे हुए पहले से, तो नशा तुमको होगा ही नहीं। फिर तुमको लगेगा यार नशा हो नहीं रहा, धीरे धीरे जब लंबा समय हो जाएगा तो तुमको लगेगा ये तो पाउडर ऐसी चीजें बेकार है, छोड़ दोगे। फिर लंबी प्रोसेस होती है, इतना आसान नहीं होता है। बात करें नेलोक्सोन एंड नेल्ट्रिक्सोन, ये बड़े ही कॉमन ड्रग्स हैं, are commonly used opioid antagonist drug which are competitive antagonist। मतलब अगर तुमने नशा कर रखा है और ये भी इस दवा को भी दे दिया है, तो ये कॉम्पिटिटिवली कॉम्पिटिशन करके पछाड़ेगा उसको कि तू नहीं लगेगा रिसेप्टर पे, मैं लगूंगा जाकर के। ये दोनों कहेंगे नशा तू दूर रहे, मैं जाकर रिसेप्टर चिपकूंगा, तेरे को नशा नहीं करने दूंगा। बात समझ में आ रही है? कॉम्पिटिटिवली करेंगे। That bind to opioid receptor with हायर एफिनिटी, उनकी क्षमता ज्यादा है चिपकने की, then agonist. Agonist मतलब जो नशे वाले मॉलिक्यूल है उनका एगोनिस्ट कहा जाएगा, जो रिसेप्टर को एक्टिवेट करेंगे। But do not activate the receptor, ये रिसेप्टर को एक्टिवेट नहीं करते, बस ब्लॉक कर देंगे। This effectively block the receptor, preventing the body from responding to opioid and endorphin. हमारी बॉडी को रोक देता है, ओपियोइड का असर उसके ऊपर फिर नहीं होता है, ठीक है। इसी के अंदर ना कुछ ये तो हो गए कॉमन, नेलोक्सोन और नेल्ट्रिक्सोन, ये सबसे ज्यादा इस्तेमाल होते हैं। कई बार कुछ लोग इम्प्योर एंटागोनिस्ट भी इस्तेमाल कर लेते हैं इन दोनों को छोड़ करके। उनमें क्या हो जाता है, some opioid antagonist are not pure, कुछ ऐसे जो प्योर नहीं है, ये दोनों प्योर फॉर्म में थे, but do not produce, but do produce, but pure नहीं है बट do produce कर रहे हैं या करते हैं some weak opioid partial agonist effect, ठीक है ना। उसके एगोनिस्ट इफेक्ट यानी कि पार्शियली एगोनिस्ट इफेक्ट प्रोड्यूस करते हैं and can produce analgesic effect, और साथ साथ में Analgesic इफेक्ट भी पैदा करते हैं, ठीक है, when administered in high doses, अगर उसको हाई डोज में दिया जाए। लेकिन ठीक है, पहले तो इसका एग्जांपल देख लें। Example of such compound include nalorphine and levallorphan, ठीक है। अब क्या कह रहा है, हाउएवर लेकिन the analgesic effect from these specific drugs are limited. In drugs का जो Analgesic इफेक्ट है यानी पेन किलिंग का इफेक्ट है बहुत ही लिमिटेड है, बहुत ज्यादा नहीं है। अच्छा, tend to be accompanied by dysphoria, है ना, डिस्फोरिया मतलब कहीं ना कहीं आपको डिप्रेस कर देगा ये, ठीक है। They induce opioid withdrawal effect, अगर इनको लेते हो तो क्योंकि ओपियोइड है तो जब इसको लेना बंद करोगे तो ऐसा लगेगा कि शरीर को कुछ चाहिए, है ना। जब भी ये मेडिसिन चलाई जाती है तो डॉक्टर इन मेडिसिन को एकदम से बंद नहीं करता है, 2 दिन के बाद एक दवा देगा, फिर कहेगा 4 दिन बाद एक खाओ, एकदम से बंद कर देगा तो मरीज को उलझन होने लगती है क्योंकि ये नशे वाली चीजें होती हैं। ओके, तो ये जो दो ड्रग्स हमने कॉमन देखी थी, नेलोक्सोन और नेल्ट्रिक्सोन, इसको हम थोड़ा सा डिटेल में ले लेते हैं क्योंकि कुछ कहा नहीं गया है कोर्स में कि इसके अंदर क्या पढ़ना है। तो ये कॉमन ड्रग्स हम लोग अपने कोर्स में पढ़ लेते हैं, काफी कॉमन है ये, यही पूछी जाएंगी। Naloxone sold under the brand name Narcan, it is used to reverse the effect of opioid, यानी कि जो नशा कर लिया है उसको उतारने के लिए काम में आएगा, ठीक है। It is common यानी ओवरडोज हो जाता है, जब कुछ लोग बहुत ज्यादा नशा कर लेते हैं मौत भी हो जाती है, तो उसको मौत ना हो जाए उसको रोकने में काम आता है। It is commonly used to counter decrease breathing in opioid overdose, ठीक है ना। जो ब्रीदिंग की प्रॉब्लम हो गई है ओपियोइड ओवरडोज की वजह से, उसको काउंटर करेगा, रोकेगा। इफेक्ट बिगिन, शुरुआत हो जाता है विद इन 2 मिनट, 2 मिनट के अंदर ही इसका असर शुरू हो जाएगा। When given intravenously, यानी कि जब कैसे दिया जा रहा है, आईवी दिया जाएगा। And within 5 minute when injected into muscle, अगर मसल्स में दिया जा रहा है, आईएम दिया जा रहा है, तो 5 मिनट के अंदर अपना असर शुरू कर देगा। कौन? Naloxone.
The medicine can also be administered by spraying into the personal nose. कई बार क्या होता है, नाक में या किनारे में, नाक से सीधा मेडिसिन कहाँ उसका असर चढ़ता है, दिमाग पे चढ़ता है, तो कई बार नोज के थ्रू स्प्रे करके भी दे दिया जाता है। Naloxone commonly block the effect of opioid from 30 to 90 minute. 30 से 90 मिनट के अंदर ये उसको ब्लॉक करना शुरू कर देगा, नशे को उतारना शुरू कर देगा। ये यूज की बात करें तो मैंने क्या बताया, ओपियोइड यानी जो नशा हुआ उसको रिवर्स करेगा। To reverse the life threatening, यानी कि जो लाइफ मरने की जो कंडीशन आ गई है, इफेक्ट ऑफ नोन और सस्पेक्टेड ओपियोइड ओवरडोज। कोई ओवरडोज हो गया है, अफीम ज्यादा खा ली है, मरने वाली कंडीशन में आ गया है, तो ये सारी दवाइयां फिर काम आती है, डॉक्टर रखते हैं अपने पास। स्टेबिलिटी स्टोरेज सेम रहेगी, should be stored at 20-25 degree centigrade. Formulation की बात करें, टैबलेट, इंजेक्शन, नेजल स्प्रे, ये ऊपर डिस्कस किया, तीनों रूप में है। ब्रांड नेम की बात करें तो नेलॉक्स, नैरकोटन और अच्छा नैरकोटन नैरकोटन दो बार हो गया, कोई बात नहीं, एक बार कर लो, इसको हटा दो यहाँ से, ठीक है। तो ये इसके ब्रांड नेम हो जाएंगे। आगे आते हैं, दूसरा है हमारे पास नेल्ट्रिक्सोन, ठीक है ना। तो नेल्ट्रिक्सोन क्या कह रहा है, sold under the brand name Revia, ठीक है, किस ब्रांड नेम के अंदर है, रिविया के नाम से और या विविट्रॉल के नाम से। अब रिविया नाम क्यों पड़ा अभी पता चल जाएगा। It is used to manage alcohol और opioid use disorder by reducing craving, ठीक है ना। ये जो अल्कोहल और ओपियोइड के इस्तेमाल करने से जो दिक्कतें पैदा हो गई हैं उसको कंट्रोल करने के लिए होता है। कैसे, जैसे ही मैंने बताया अभी शाम के टाइम आता है, जो लोग नशेड़ी होते हैं उनको मतलब 10-15 रुपए करके जुगाड़ करते हैं, कहीं से क्वार्टर मिल जाए, गिड़गिड़ाएंगे। ऐसा क्यों करते हैं वो? उनको असल में ललक नहीं लगी है, उनकी बॉडी में रोज अल्कोहल जाने की वजह से क्या हो गया, उनकी बॉडी उस अल्कोहल की आदी हो गई है। अगर वो अल्कोहल उसको नहीं मिलेगा, ठीक है ना, जैसे कि हमको अगर टाइम पे खाना ना मिले तो पेट में दर्द स्टार्ट हो जाता है, उलझन होने लगती है ना, सेम उस तरह दारू पीने वालों को दारू ना मिले या नशा करने वालों को नशा ना मिले तो बीपी कम ज्यादा, उलझन, बेचैनी, ये सब चीजें स्टार्ट हो जाती हैं। तो इसीलिए अच्छा, तो वो उसको लगता है कि कहीं से दारू मिल जाए या नशा मिल जाए तो मैं ठीक हो जाऊंगा। ये जो लालसा है, चाहत है, that is word, इस वर्ड को कहते हैं क्रेविंग, ठीक है ना। इस लालसा को ये मेडिसिन कम करती है। Feeling of euphoria and feeling of euphoria associated with the substance use disorder, ठीक है ना। यूफोरिया मतलब पागलपन होता है, उसको भी क्या करता है ये, थोड़ा सा कम करता है। Okay, it has also been found, euphoria कब होता है ना, जब खा लिया उसके बाद भांग नशा कर लिया, फिर आदमी पागलपंती कर रहा है, उसको भी कम करता है। It has also been found to be effective in the treatment of other addiction. Addiction मतलब कुछ और टाइप का नशा है, उसमें भी हेल्प करता है ये। And may be used for them off label. Off label मतलब बिना लेवल के, ऐसा नहीं है कि लेवल करके आएगा ही आएगा कि किसी कंपाउंड में, आजकल डायरेक्ट बिना लेवल के भी ये मार्केट में सप्लाई हो जाती है, ठीक है, लेकिन इसका एक प्रोसेस होता है।
An opioid dependent person should not receive naloxone before detoxification. अगर किसी ने ओपियोइड ले रखा है जो उसके ऊपर डिपेंडेंट था, उसकी बॉडी को जब तक डिटॉक्सिफाई ना कर दिया जाए तब तक उसको ये नहीं देना चाहिए। It is taken by mouth, by injection into the muscle. Effect begin within 30 minute. 30 minute के अंदर इसका असर शुरू हो जाता है। आओ देखें यूज मैंने बता दिया, आप कर सकते हो। हेल्प करता है नारकोटिक डिपेंडेंट, जो नशे के ऊपर लती हो गए हैं, डिपेंड हो गए हैं, उनको हेल्प करेगा ये, ठीक है। It also use to help alcoholics, जो दारूबाज है उनके लिए भी हेल्प करेगा कि वो अल्कोहल फ्री हो जाए, ठीक है ना। बात समझ में आ गया। स्टेबिलिटी स्टोरेज वही सेम है, ठीक है। इसमें थोड़ा देख लेते हैं, जो एंटायर डोज पे should be stored in refrigerator 2 से 8 डिग्री में। जो पूरा का पूरा डोज का पैक होता है उसे 2 से 8 डिग्री सेंटीग्रेड में रखा जाता है। Do not expose the product to temperature above 25 degree centigrade. Heat में नहीं रखना है, धूप में नहीं रखना है इसको, ठीक है ना। ब्रांड नेम की बात करें रिविया, देखो रिविया मतलब रिवाइटल, जिंदगी का वापस से आना, वहीं से इसका नाम बन गया रिविया। विविट्रॉल और डिपेट करके इसका नाम है। क्लियर है। आगे आते हैं, अब हमारे पास आता है non steroidal anti inflammatory agents NSAID, ठीक है ना। क्या होते हैं ये बात कर लेते हैं, बेसिक समझते हैं इसका कि NSAID होते क्या हैं, क्यों कहा गया इसको, थोड़ा सा बताया था मैंने स्टार्टिंग में, यहाँ क्लियर कर लेते हैं। Non steroidal anti inflammatory drug are member of a therapeutic drug, मतलब एक तरह से लिखने का तरीका है, हम लिख सकते हैं these drugs, these are the drugs, ऐसे लिखो सीधा, these are the drugs which reduce pain, खत्म हो गया। ऐसी करना है, देखो जो मैं नोट्स भेज भी रहा हूँ ना, उसमें भी तुम अपने एक ऐसे सिंपल लैंग्वेज कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। डिक्रीज इन्फ्लेमेशन, यहाँ मैंने इन्फ्लेमेशन की हिंदी लिख दी है, शरीर के अंग की एक अवस्था जिसमें वह लाल, तकलीफदेह और सूजन युक्त हो जाता है। शरीर के अंग की ऐसी अवस्था जब वो लाल हो जाए, अच्छा अंदर की कोई बॉडी नस की लाल हो रही तो समझ में आएगी नहीं, तकलीफ दे दर्द हो उसमें या कुछ दिक्कत हो रही है, सूजन आ जाए, ठीक है ना, रोग संक्रमण या चोट के कारण, रोग संक्रमण या चोट के कारण है ना, हमारी बॉडी में बताया था इन्फेक्शन हो जाता है, हमारी बॉडी लड़ती है, लड़ते लड़ते वो दिक्कत में रहती है, तो वो इन्फ्लेमेशन कहलाता है, ठीक है। क्या कर रहा है, pain decreases inflammation, decrease fever, बुखार को भी कम करेगी, एंड प्रिवेंट ब्लड क्लॉट। अगर हमारी बॉडी में कोई खून का थक्का बॉडी के अंदर जम रहा है तो जमने नहीं देगा, क्यों, वो जम जाएगा और पतली सी नसों में जाकर कहीं हार्ट में या ब्रेन में फंस गया तो दिक्कत हो जाती है, तो ब्लड को क्लॉट नहीं होने देगा। अब इसमें एक टर्म आने वाला है इकोसनॉइड, ठीक है ना, ये टर्म आने वाला है, इसको हम यहाँ डिस्कस कर लेते हैं, है क्या चीज इकोसनॉइड। तो कह रहा है इकोसोनॉइड्स are signalling molecule, ऐसे मॉलिक्यूल सिग्नल देते हैं और बने होते हैं एंजाइमेटिक और non enzymatic oxidation of arachidonic acid. इस एसिड के ऊपर जब एंजाइम का एक्शन हो या बिना एंजाइम का एक्शन हो, ये टूट करके क्या बन जाते हैं, इकोसोनॉइड बन जाते हैं।
अब ये करते हैं क्या eicosanoid? Eicosanoid influence numerous metabolic activity. हमारी बॉडी की बहुत सारी मेटाबॉलिक है ना, मेटाबॉलिज्म की जो एक्टिविटी है उनको अफेक्ट करता है, इंक्लूडिंग प्लेटलेट्स एग्रीगेशन, प्लेटलेट्स खून का थक्का जो जमता है, ब्लड क्लॉटिंग लिखा हुआ है, इन्फ्लामेशन, हैमरेज, ठीक है ना, खून का बहना, वैसोकंस्ट्रिक्शन नसों का सिकुड़ना, वैसोडाइलेशन नसों का फैलना, blood pressure and immune function. ये जो इकोसानॉइड है ये सारी चीजों में असर डाल रहे हैं, देख रहे हो, तो इंपॉर्टेंट हो गया ये। Okay, there are bad pro inflammatory and good eicosanoid, है ना, अच्छे और बुरे दोनों इकोसानॉइड होते हैं, anti inflammatory and they compete with each other, और इनकी आपस में लड़ाइयां चलती रहती हैं। ओके, तो ये इकोसानॉइड टर्म समझना था, क्यों समझना था, यहाँ पे आने वाला है। The term non steroidal distinguishes these drug, ये जो इनके साथ एक वर्ड लग गया है नॉन स्टेरॉइडल, डिस्टिंग्विश करता है इनको, अलग करता है इन ड्रग को फ्रॉम स्टेरॉइड। स्टेरॉइडल ड्रग्स जो होते हैं उनसे इनको अलग कर देता है, ठीक है ना। Which while having similar eicosanoid depressing anti inflammatory action, जो स्टेरॉइडल ड्रग्स होते हैं उनके पास भी इकोसानॉइड को डिप्रेस करने की क्षमता है और इनके पास भी क्या है, डिप्रेस करने की क्षमता है, ठीक है। लेकिन ये नॉन स्टेरॉइडल है और स्टेरॉइडल होते हैं, दोनों ही क्या कर रहे हैं, एंटी इंफ्लेमेटरी एक्शन है, इकोसानॉइड को डिप्रेस करेंगे, इकोसानॉइड जो थे उनको कम करेंगे। ये क्लियर है। काम कैसे करते हैं ये, mode of action, mode of action या मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, बहुत बड़ा नहीं छोटा सा बता रहा हूं मैं, बहुत बड़े लेवल पे हम डिटेल में समझेंगे जब कोलोजी पढ़ेंगे, ठीक है। तो क्या कह रहा है, NSAID work by inhibiting, रोक देते हैं the activity of cyclooxygenase enzyme, जिसे हम कहते हैं कॉक्स, साइक्लोऑक्सीजनेज एंजाइम। COX-1 और COX-2 ये दो एंजाइम ऐसे हैं, ठीक है, जिनको ये क्या करते हैं, रोक देते हैं, ठीक है। अब वो क्या है क्या, इन सेल के अंदर these enzymes are involved in synthesis of, ये एंजाइम क्या बनाते हैं, synthesis of key biological mediator, कुछ बहुत ही खास बायोलॉजिकल चीजें बनाते हैं, जैसे कि प्रोस्टाग्लैंडिन। देखो जब कहीं चोट लगती है, सूजन हो जाती है, फूल जाता है, ये प्रोस्टाग्लैंडिन आके इकट्ठे हो जाते हैं, which are involved in inflammation. यही किसका कारण होते हैं, इन्फ्लेमेशन के कारण होते हैं ये, ठीक है। एक्चुअली आया ही हमारी हेल्प करने के लिए, लेकिन हमारी बॉडी को इससे दिक्कत होने लगती है। And thromboxane which are involved in blood clotting, ये किसमें इन्वॉल्व होता है, ब्लड के क्लॉट में। <clears throat> Okay, there are two general types of NSAID available, दो टाइप के NSAID है, नॉन सिलेक्टिव एंड Non selective and COX-2 selective. एक तो नॉन सिलेक्टिव है, COX-1 COX-2 किसी पे भी एक्ट करेगा, और एक केवल और केवल COX-2 के ऊपर एक्ट करेगा, ठीक है। Most NSAIDs are non selective, ज्यादातर नॉन सिलेक्टिव क्योंकि दोनों के ऊपर काम करवाना ज्यादा अच्छा रहता है। And inhibit the activity of both COX-1 and COX-2। तो भाई COX-1 COX-2 समझ में आ गया होगा, ये वो एंजाइम है जो इन्फ्लेमेशन के कारण बनती है, ठीक है ना, प्रोस्टाग्लैंडिन वगैरह बनाती है, इनको रोक देना है। The most prominent NSAID, सबसे ज्यादा ताकतवर NSAID are aspirin, ibuprofen and naproxen. ये तीन जो है ये कॉमन है, सब लोगों ने सुन रखा होगा इनका नाम, ये सबसे ज्यादा प्रोमिनेंट है। All available over the counter, ये ओवर the counter मतलब दुकानदार के पास चले जाओ मेडिकल स्टोर पे, वो खुद ही दे देगा। इन मोस्ट कंट्रीज, ज्यादातर कंट्री में, लेकिन कई कंट्रीज में ये ओवर the counter नहीं मिलती है, डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पर ही मिलेंगी। ओके, paracetamol जिसका दूसरा नाम क्या है, acetaminophen, is generally not considered as NSAID। इसको हम लोग जनरली NSAID नहीं मानते because it has only minor anti inflammatory activity. इसकी जो एंटी इंफ्लेमेटरी एक्टिविटी है वो काफी कम है। Paracetamol treats pain mainly by blocking COX-2। Paracetamol क्या करता है, COX-2 को ब्लॉक करके पेन को रोकेगा एंड इनहिबिटिंग एंडो कैनाबिनॉइड्स, ठीक है, रीअपटेक। अब एंडोकैनाबिनॉइड्स एक केमिकल होता है, उसके रीअपटेक वापस के अब्जॉर्ब को रोक लेता है, almost exclusively within the brain. Brain के अंदर एंडोकैनाबिनॉइड्स को रीअपटेक को यानी कि उसके एब्जॉर्प्शन को रोक देगा, but not much in the rest of the body. Brain में तो थोड़ा बहुत काम कर जाता है, बॉडी में काम नहीं करता। तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। नीचे की लाइन अगर थोड़ी सी दिक्कत लगती है तो हटा सकते हो, अदरवाइज paracetamol के बारे में बातें हो गई। क्लासिफिकेशन की बात करें बच्चों तो क्लासिफिकेशन देखो, ये याद करना पड़ेगा। Non selective COX-2 inhibitor, COX-2 inhibitor selective, ये प्रीफरेंशियल है, ये सिलेक्टिव हो गया, ठीक है। Analgesic एंटीबायोटिक, ठीक है, with poor anti inflammatory action, ठीक है। इसमें क्या आ जाएगा, नॉन सिलेक्टिव में कैटेगरी है salicylate, acetic acid derivative, pyrazolone, ठीक है ना, उसके कुछ एग्जांपल है, ठीक है। यहाँ I think उम्मीद कर रहा हूँ क्लियर दिख रहा होगा, क्लियर नहीं दिख रहा होगा तो डिस्क्रिप्शन में जो नोट्स है वहां तुमको ये नोट्स में क्लियर मिल जाएगा। तो ये क्लासिफिकेशन है जो तुम लोगों को याद रखनी है। आगे आते हैं, अब स्टार्ट हो जाता है हमारे पास ड्रग्स, करते हैं फटाफट। aspirin सब जानते हैं aspirin को, इसका दूसरा नाम क्या है, एसिटाइल सैलिसाइलिक एसिड, ASA। ये हमारे क्लास इंटर की केमिस्ट्री में भी है। जो बच्चे अभी अभी इंटर करके आए हैं उनको ऑर्गेनिक केमिस्ट्री अगर थोड़ी बहुत पढ़ रखी है तो aspirin हमारे कोर्स में थी। It is medication used to reduce. अब देखो इसमें भी सब कुछ सेम है, सबका काम क्या है, पेन, फीवर कुछ कुछ में नहीं होता, तो पेन और इन्फ्लेमेशन सब में आएगा। क्या काम करेंगे सब में ये, जैसे वहां पे अभी ग्लूकोज में जो मैंने बताया था तुम लोगों को, ग्लूकोज वाले चैप्टर में हाइपोग्लाइसेमिया में, ठीक है, वैसे यहाँ पे पेन और इन्फ्लेमेशन सब में आने वाला है।
ठीक है। Specific inflammatory condition which aspirin is used to treat include, कुछ खास इंफ्लेमेटरी कंडीशन है जहां पर ये इस्तेमाल होता है, जैसे कि कावासाकी डिजीज, ये एक तरह का डिजीज मतलब एक तरह का फीवर आता है, ठीक है। पेरिकार्डाइटिस हार्ट की जो प्रॉब्लम सी है थोड़ी सी, और रूमेटिक फीवर है ना, रूमेटिक फीवर, ठीक है। ये कुछ खास तरह के फीवर है, इनमें ये aspirin को चलाया जाता है। केमिकल नेम एंड स्ट्रक्चर हमारे कोर्स में है, तो आओ देख लो। अब यहाँ थोड़ी सी सिंपल सिंपल चीजें मिलने वाली है तुम्हें। तो ये मेरे पास क्या आ गया बच्चों, बता दो फटाफट, क्या है ये? COOH carboxylic acid हो गया। इस पे पहले पे क्या जुड़ा हुआ है? ये फिनाइल 1 और 2, 2 पे क्या लगा हुआ है? ये आ गया CC, ठीक है ना। तो 2 एसिटाइल ऑक्सी, ठीक है ना, एसिटाइल ऑक्सी, ये हो गया हमारे पास COOR, तो एक तरह का ईस्टर हो गया है। तो 2 पे क्या लगा हुआ है? एसिटाइल ऑक्सी, और ये क्या हो गया? बेंजोइक एसिड, ये क्या हो गया है? बेंजोइक एसिड, और ये क्या हो गया? 2 एसिटाइल ऑक्सी। तो ये इसका IUPAC बहुत आसान था। यूज की बात करें तो मैंने बता चुका हूं, यूज सबका सेम है यहाँ पर, अरे ठीक है। Reduce fever and relief mild to moderate pain, ठीक है ना, ये सब में सेम रहने वाला है। तो तुम लोगों को ज्यादा यहाँ पर याद नहीं करना पड़ेगा, एक ही चीज याद कर लो। अब पेन किस किस वजह से हो सकता है? मसल्स में हो सकता है, सर दर्द हो सकता है, माइग्रेन का हो सकता है, दांत का दर्द हो सकता है, सब में काम करेगा ये, ठीक है। स्टेबिलिटी स्टोरेज सबकी क्या रहने वाली है यहाँ पर? सेम रहने वाली है। Store at room temperature, store in well close container, excess heat and moisture should be avoided. Formulation की बात करें, ज्यादातर सब टैबलेट होने वाली है, तो कॉमन लिख सकते हो, ठीक है। ब्रांड नेम की बात करें तो अल्पायरिन, एनासिन, एनासिन तो सुना होगा, ठीक है, एंटीबेन, एपिडिन और एस्कार्ड, ये इसके प्रॉपर ब्रांड नेम आ गए। आगे आते हैं diclofenac. Diclofenac सोडियम सुना होगा ना, diclofenac का इंजेक्शन लगता है दर्द वाला, okay. Sold under the brand name Voltaren. Diclofenac is a benzene acetic acid derivative है। It is non steroidal, ठीक है, तो वही पढ़ ही रहे हैं, नॉन स्टीरॉयडल तो लिख सकते हो इसमें एक लाइन, ठीक है। To treat pain and inflammation common हो गया, टेकन बाय माउथ कॉमन हो गया, रेक्टली है ना, एनएस के थ्रू भी दे सकते हैं, सपोजिटरी बना के एनएस में डाल देते हैं तो दर्द को कम करता है, जो बवासीर वगैरह ऑपरेशन वगैरह रहते हैं। यूज्ड बाय इंजेक्शन और अप्लाइड टू the skin, ठीक है, स्किन पे डायरेक्ट लगा सकते हैं। क्रीम आती है इसकी diclofenac की, जो दर्द होता है उसमें क्रीम लगाते हैं, उसमें diclofenac होता है, चेक करना इस बार। Improvement in pain last for as much as 8 hour, लगभग 8 घंटे का राहत तुमको ये दे देगा। केमिकल नेम स्ट्रक्चर स्टार नहीं है, देख लेते हैं, सिंपल है, बहुत टफ नहीं है इसका, ठीक है। तो क्या है इसमें हमारे पास, ओके, तो अगेन देख लेते हैं, कार्बोक्सिलिक एसिड पकड़ लिया हम लोगों ने, ये COOH और ये C, इस पे हो गया ये 1 और 2, 2 पे क्या लगा हुआ है? फिनाइल, 1 और 2, 2 पे क्या लगा हुआ है? ये क्या है? This is aniline, ठीक है ना। तो एनिलीन है और कोई ब्रांच में लगा तो एनिलीनो बोला जाएगा इसको। इसमें देख लो ये 1 2 3 4 5 और 6, तो 2 और 6 पे क्या लगा हुआ है, डाइक्लोरो, ठीक है। देखो इसका, इसके 2 पर, फिर इसके 2 पर, इसके 2 पर 2 6 डाइक्लोरो, ये एनिलीनो फिनाइल हो गया, this is phenyl, ठीक है, एसिटिक एसिड, क्लियर है। यूज तो वही सब रहेगा, रिड्यूस स्वेलिंग, इन्फ्लेमेशन को कम करेगा, ट्रीट एक्स है ना, हेडेक होता है, एक, एक मतलब दर्द, ठीक है ना, and pain as well as problem with joint है ना, आर्थराइटिस के जॉइंट वाली प्रॉब्लम नहीं है उन सब में काम करेगा। स्टेबिलिटी स्टोरेज सेम रहेगा। फॉर्मुलेशन की बात करें कैप्सूल पाउडर टैबलेट के रूप में अवेलेबल है। ब्रांड नेम की बात करें तो वोल्टारेन, कैटाफ्लेम, जिप्सर, वॉलिनी, वॉलिनी सुना होगा तुम लोगों ने, और डाइक्लोमैक्स के नाम से मार्केट में अवेलेबल है। ओके, ibuprofen, ये नाम भी तुम लोगों ने सुना होगा। ibuprofen के कॉमन आती है दवा आइब्यूजेसिक, हाँ कई लोगों ने हाँ कर दिया, आइब्यूजेसिक है ना, आइब्यूजेसिक या आइब्यूजेसिक प्लस के नाम से मार्केट में अवेलेबल है। ओके, जिन लोगों को नहीं पता, एक्चुअली जो लोग मेडिकल में बैठते हैं या जिन लोगों के मेडिकल स्टोर है उन लोगों को इसके बारे में थोड़ी बहुत नॉलेज होगी। Ibuprofen considered to be among safest, ये सबसे सेफेस्ट NSAID है, ठीक है। Ibuprofen is a medication in the non steroid anti drug class that is used for treating, अब भैया यूज पेन, फीवर, इन्फ्लेमेशन सारी चीजें same. This includes pain, painful menstrual period है ना, जो लेडीज लोगों को मेंस्ट्रुएशन होते हैं, पीरियड्स होते हैं, उसमें दर्द होता है उसमें भी काम करता है, माइग्रेन का दर्द होता है उसमें भी काम करता है, रूमेटाइड आर्थराइटिस है ना, जो पैर में आर्थराइटिस हो जाती है उसमें भी काम करेगा। तो दर्द के जहां जहां कारण है वो सब लिख सकते हो तुम लोग। It can be used by mouth और इंट्रावेनसली, ठीक है ना, दर्द जिस वजह से भी हो सब डाल सकते हो यहाँ पर। पेन एंड इन्फ्लेमेशन यूज आ गया इसका। अब वो किसकी वजह से वो कारण डाल सकते हो कि जैसे मेंस्ट्रुअल पीरियड है, माइग्रेन है या रूमेटॉइड आर्थराइटिस है। Typically begin within 1 hour, एक घंटे में अपना असर करना ये शुरू कर देता है। आओ इसका स्ट्रक्चर देखें, अपने कोर्स में है। प्रोपियोनिक एसिड, अब देखो क्या है, 1 2 और 3, ये क्या हो गया, प्रोपियोनिक एसिड हो गया। 1 2, 2 पे क्या लगा हुआ, 1 2 3 एंड 4, 4 पे क्या लगा हुआ, 1 2 और 3, 2 पे क्या लगा हुआ, मिथाइल लगा हुआ है। तो देखो यहाँ पर इसके 2 पर, फिर इसके 4 पर, और फिर इसके 2 पर, 4 इसके 2 पर, इसके 2 पर, फिर इसके 4 पर, इसके 4 से फिर इसके 2 पर, 2 मिथाइल प्रोपाइल, ये तो हो गया 2 मिथाइल प्रोपाइल खत्म, ठीक है। फिर 4 पे क्या लगा हुआ है, 4 पे क्या लगा हुआ है, 2 मिथाइल प्रोपाइल, ठीक है। इस 2 पे क्या लगा हुआ है, फिनाइल लगा हुआ है, और प्रोपियोनिक एसिड हो गया है। क्लियर है।
यूज की बात करें तो वही सारी बातें हैं। Cramps, menstrual cramps, cramp मतलब जो पेट में ऐंठन वगैरह सी होती है, ठीक है। हेडेक, सर का दर्द है, डेंटल पेन है, तमाम बातें हैं, इसमें मेरे ख्याल से कुछ बताने की जरूरत नहीं है। कॉमन कोल्ड फ्लू में जो दर्द होता है उसमें भी ये काम में आता है। स्टेबिलिटी स्टोरेज की बात करें, should be stored at room temperature, room temperature में इसको स्टोर होना चाहिए। Should stored in well close, ठीक है, ये सब कॉमन चीजें हैं बच्चों, अब तो आ गई होंगी। हाँ गुड, सुन लेता हूं मैं, <laughs> ठीक है। फॉर्मुलेशन कॉमन है, tablet, suspension, capsule. Brand name की बात करें तो ब्रूफिन, एडविल, मॉट्रिन और न्यूरोफेन। ओके, आते हैं आगे पायरोक्सिकेम। पायरोक्सिकेम की बात कर लें। पायरोक्सिकेम क्या है? अगेन NSAID है, ऑक्सिकेम क्लास का है, use to relieve symptoms of painful inflammatory condition. देखो ये सब में सेम हो रहा है ना, कर लोगे, तीन चार लाइन तो बना के लिख लोगे। अब इन्फ्लेमेटरी लाइक आर्थराइटिस, आर्थराइटिस याद हो गया होगा। Piroxicam work by preventing the production of endogenous prostaglandin. ये सब में लिख सकते हो कि प्रोस्टाग्लैंडिन क्या करेगा, रोका जाएगा, या ये वर्क करते हैं कॉक्स को काम करने से रोक देते हैं। इस तरह से जो क्लासिफिकेशन का चीजें इसमें एक दो डाल सकते हो। Prostaglandin which are involved in the mediation of pain, ये पेन का एक माध्यम है, माध्यम है, सॉरी मध्यम नहीं माध्यम है। स्टिफनेस, कड़कपन आ जाता है, कड़ापन आ जाता है, टेंडरनेस, नाजुकपन, या स्वेलिंग, या कोई चीज सूज गई है। The medicine is available as capsule, tablet and as prescription free gel, gel के रूप में भी अवेलेबल है। Piroxicam is one of the few NSAID that can be given parenteral route. ये कुछ उन दवाइयों में से है जिसको हम लोग इंजेक्शन के थ्रू दे सकते हैं, पेरेंटरल दे सकते हैं, ठीक है ना। ओके, चलो आगे आते हैं हम लोग। Chemical name and structure course में तो नहीं है बट देख लेते हैं। तो क्या है ये? कार्बोक्सामाइड। चलो आ जाते हैं कार्बोक्सामाइड, CONH2। तो ये आ गया मेरे पास कार्बोक्सामाइड भैया, कर लो अब यहाँ पर। तो अब देखो जरा इसका 1 2 3 एंड 4, ठीक है ना। तो 4 पे क्या है, हाइड्रोक्सी है, 2 पर क्या है, ये मिथाइल लगा हुआ है, और 1 1 पे क्या है, 2 O लगे हुए हैं, डाइऑक्सो, और N पर क्या लगा हुआ है, इधर N पे क्या लगा हुआ है, ये this is pyridine, और ये जुड़ा हुआ है 1 और 2 से, ठीक है ना। तो 2 I और फिर क्या है, बेंजोथायाजीन, this is बेंजोथाया, ये T लगा थाया और एजीन एरोकेल लग गया। 3 से जुड़ा हुआ है, ये 3 से जुड़ा हुआ है कार्बोक्सामाइड, ठीक है ना। इस 3 से किससे जुड़ा हुआ है, इस कार्बोक्सामाइड से 3 से जुड़ा हुआ है ये। तो इस तरीके से इसकी ये नेमिंग है। यूज की बात करें तो वही सारी चीजें सेम है। piroxicam किसमें यूज हो रहा है, टेंडरनेस, पेन, स्वेलिंग, बातें सब सेम हो गई। स्टेबिलिटी स्टोरेज सेम है, फॉर्मुलेशन टैबलेट कैप्सूल इंजेक्शन है। ब्रांड नेम एलोक्सिकेम, एल्पीरॉक्स, एमिडा और एक्सिकेम के नाम से मार्केट में अवेलेबल है। आओ आगे देखें अब क्या हमारे पास ये celecoxib, ठीक है ना, celecoxib ब्रांड नेम क्या है इसका, सेलेब्रेक्स नाम है, COX-2 inhibitor है। ये बातें जब क्लासिफिकेशन अगर याद हो जाए तो कौन कैसे काम कर रहा है, ये एक लाइन भी इसमें ऐड कर सकते हो, ठीक है ना। एंटी इंफ्लेमेटरी है, पेन और इन्फ्लेमेशन को रोकने में काम आता है। इन्फ्लेमेशन किसका, ऑस्टियोआर्थराइटिस है ना, जोड़ों का दर्द वगैरह है, एक्यूट पेन इन एडल्ट किसी बात का हो रहा है, ठीक है, रूमेटॉइड आर्थराइटिस, एंकाइलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस है ना, जो हमारी स्पाइनल कॉर्ड का जो वो होती है, इन्फेक्शन होता है, दर्द होता है, that is ankylosing spondylitis. Painful menstruation, जिन कुछ जो होती है फीमेल्स होती है उनको जो मेंस्ट्रुअल साइकिल होती है बहुत ज्यादा दर्द होता है, वहां दे सकते हैं। जुवेनाइल रूमेटॉइड, तमाम वो सारे कारण दे रखे हैं जो दर्द के कारण बनेंगे। दो चार याद कर लो, सब में लगा दो, ठीक है ना। Taken by mouth, benefit are typically seen within 1 hour, एक आवर के अंदर हमें बेनिफिट दिख जाएगा। केमिकल नेम और स्ट्रक्चर की बात करें तो देखो क्या हो जाएगा यहाँ पे, बेंजीन सल्फोनामाइड, बेंजीन सल्फोनामाइड, ये देखो ये रहा, this is benzene sulfonamide 1 2 3 and 4, 4 पे क्या लगा हुआ है, ठीक है, और यहाँ पर क्या लगा हुआ है, 1 2 3 5 और 4 मिथाइल, ओके 1 2 3 4 और 5, ठीक है ना। तो इसके 4 पर, ठीक है, फिर इस रिंग के 5 पर, इस रिंग के 5 पे 1 2 3 एंड 4, ये CH3, इसके 5 पर और उस पर जो रिंग लगी हुई है उसके 4 पर मिथाइल फिनाइल, ये रहा मिथाइल फिनाइल ऊपर निकल गया। इसके 3 पे क्या लगा हुआ है, ट्राइफ्लोरो मिथाइल, और ये रिंग क्या है, पायराजोल 1 से जुड़ी हुई है, आइल, और आगे बेंजीन सल्फोनामाइड। क्लियर है, ओके। यूज वही सारी सेम है, ऑस्टियोआर्थराइटिस, ठीक है ना, याद कर लोगे इसको आप, ठीक है, चाहो तो इसको थोड़ा छोटा कर सकते हो, तोड़ सकते हो। स्टेबिलिटी स्टोरेज सेम है, फॉर्मुलेशन कैप्सूल है, brands name Select, Celcib, Celcox, Celecap और सेलेडॉल। ये थोड़ा सा दो दो तीन तीन याद करने हैं तुमको, उससे ज्यादा कुछ नहीं है। नेक्स्ट आते हैं mefenamic acid, mefenamic acid है ना, मेफ्टल स्पास सुना है, मेफ्टल स्पास या मेफ्ट स्पास, कई लोगों को ये नाम समझ में आ गया होगा, गुड, ठीक है ना। उसमें पाया जाता है ये mefenamic acid. Mefenamic acid member of anthranilic acid derivative है ये, है ना।
क्लास क्या है इसकी, NSAID है। Use to treat mild to moderate pain, हल्का हो या थोड़ा तेज हो उसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। Mefenamic acid inhibit the activity of enzyme cyclooxygenase 1, यानी कि ये COX-1 पे काम करेगा, उसको रोक देगा, एंड COX-2 उसको भी रोक रहा है, ठीक है। तो ये सारे काम कर रहा है, थ्रोम्बोक्सिन, प्रोस्टाग्लैंडिन, ये सब काम करना रुक जाएंगे, यानी कि जो हमने पढ़ा है उसको यहाँ पे हम लोग ऐड कर सकते हैं, सब में ऐड कर सकते हैं क्लासिफिकेशन के हिसाब से। जो क्लासिफिकेशन है उसके एग्जांपल में देख लेना कौन कौन से ड्रग्स हैं, डाल सकते हैं इसको। केमिकल नेम और स्ट्रक्चर की बात करें तो ये हमारे पास सिंपल है, ठीक है। बेंजोइक एसिड ले लो, COOH, ये रहा मेरे पास बेंजोइक एसिड, उसमें लगा हुआ है 2, 2 पे क्या है ये है मेरे पास एनिलीन, तो ये हो गया एनिलीनो। इसमें 1, 2 और 3, 2 और 3 पे क्या लगा हुआ है डाईमिथाइल, और इसके 2 पे 2,3 डाईमिथाइल एनिलीनो लगा हुआ है, तो ये इसका नाम हो गया सिंपल सा। यूज सेम है, स्टोरेज स्टेबिलिटी सेम है, फॉर्मुलेशन कैप्सूल टैबलेट सिरप के रूप में है, ब्रांड्स नेम थोड़ा से तुम लोग को याद करने हैं, ठीक है ना। एब्ड्रॉट प्लस, LEDP, बायोस्पास, ड्रोटा एम, ड्रोटा एम कॉमन है, सुन रखा होगा कुछ लोगों ने। ओके गुड, आगे आते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास paracetamol, स्टार लगा हुआ है, इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। Paracetamol also known as acetaminophen, इसको हम लोग एसिटामिनोफेन भी कहते हैं। It is medication used to treat fever, है ना, बुखार में इस्तेमाल करते हैं, and mild to moderate pain, दर्द में भी काम कर जाता है। It relieve pain in acute mild migraine but only slightly in episodic tension headache. ठीक है, कह रहा है कि माइग्रेन से और जो हल्के हल्के से दर्द होते हैं सर में, उनमें ये काम आ जाता है, ठीक है। Paracetamol is effective for post surgical pain, है ना, सर्जरी हो जाती है उसके बाद जो दर्द होता है उसमें काफी काम करता है ये, but it is inferior to ibuprofen, उससे ये इंफीरियर है, छोटा है, छोटा इन the sense काम करने में क्षमता कम है। The paracetamol और ibuprofen combination provide further increase in, ज्यादा तुम लोग मेडिसिन देखोगे जैसे कॉम्बिफ्लेम आती है, कॉम्बिफ्लेम में paracetamol और ibuprofen का कॉम्बिनेशन है। जब ये दोनों कंबाइंड हो जाती हैं तो इन दोनों का असर अपने सिंगल सिंगल के असर से बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। तो यानी कि ये सिंगल सिंगल जो असर कर सकते हैं कंबाइंड में उससे कहीं ज्यादा अच्छा असर करते हैं। वही बात लिखी हुई है, provide further increase in potency, potency मतलब क्षमता, and is superior to either drugs alone. कोई भी एक ड्रग को अकेला इस्तेमाल करो तो वो उतना असर नहीं करेगी जितना ये साथ में मिलके असर करेंगे। The pain relief paracetamol provide in osteoarthritis, ठीक है, ऑस्टियोआर्थराइटिस में पेन रिलीफ कर रहा है वगैरह वगैरह। बात कर लें इसके केमिकल स्ट्रक्चर की, ये अपने कोर्स में है, ठीक है। नहीं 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 नहीं, क्या हो गया, ओके, आते हैं हम लोग। ओके, तो देखो यहाँ पर क्या है, ये मेरे पास केमिकल नेम की बात करूँ तो मेरे पास एसिटामाइड है ना, CO, इसकी अल्कोहल से इसकी प्रायोरिटी ज्यादा है, तो ये हो गया 1 और ये हो गया 2। 1 पे क्या लगा हुआ है, ठीक है, CON, sorry ये नहीं होगा, ये, ठीक है ना। तो 1 2 3 और 4, 4 पे हाइड्रोक्सी और ये खुद क्या है फिनाइल, 4 हाइड्रोक्सी फिनाइल, और ये ग्रुप क्या है एसिटामाइड। एन पर जो ग्रुप लगा उसके 4 पे हाइड्रोक्सी और खुद क्या है ये फिनाइल है, तो ये ग्रुप और फिर उसके भी ग्रुप लगा हुआ है, तो ये इसका नाम हो जाएगा। क्लियर है। यूज सबका सेम है, पेन किलर है, फीवर में भी काम आ जाता है, स्टेबिलिटी स्टोरेज सेम है, formulation tablet, suspension, injection, syrup, paracetamol का पता ही है, तीनों रूप में आता है। Then Calpol, Dolo, ये तो नाम सुने होंगे तुम लोगों ने, टाइलिनॉल, एक्सीड्रीन और पेनाडोल के नाम से मार्केट में अवेलेबल है। Now come to the last drug, इसका नाम कुछ गलत हो गया है, मैं सही कर दूं, कोई नहीं, दिक्कत क्या है, एसिक्लोफेनिक है, क्या है ये एसिक्लोफेनिक, ये थोड़ा सा हमें लग रहा है प्रिंटिंग मिस्टेक हो गई, कोई बात नहीं। एसिक्लोफेनिक diclofenac के बड़े भैया हैं ये, है ना, इसके साइड इफेक्ट diclofenac से कम है, ठीक है, एडवांस वर्जन है ये। Aceclofenac is a non steroidal anti inflammatory drug, लिख दोगे इसके लिए, is a monocarboxylic acid, ठीक है ना, कैसा है ये monocarboxylic acid, that is the carboxymethyl ester of diclofenac, diclofenac से ही बना हुआ है, लेकिन इसके साइड इफेक्ट कम है। It is used for relief of pain and inflammation, ठीक है, सारी चीजें सेम है, कहाँ यूज होगा, यूज तो हमको पता ही है, हम रट गए। अब केमिकल नेम स्ट्रक्चर की बात करें अगर हम लोग, तो केमिकल नेम और स्ट्रक्चर की बात पे आ जाए अगर, तो देखो क्या है, ऑक्सी एसिटिक एसिड, ठीक है ना, 1 2, ठीक है, फिर आ जाओ 1 2, क्लियर है। इसके 2 पे 1 और 2, इसके 2 पे ये लगा हुआ है, ठीक है, फिर 1 2, इसके 2 पे ये लगा हुआ है, और 1 1 2 3 4 5 और 6, क्लियर है, ठीक है। तो पीछे से आ जाते हैं हम लोग, यहां से स्टार्ट करें 2, फिर इसके 2 पर, फिर इसके 2 पर, इसके 2 पे क्या लगा हुआ है 2 6 डाइक्लोरो एनिलिनो, फिर आते हैं यहां पर this is phenyl, this is phenyl. फिर आते हैं 1 2 एसिटाइल, ठीक है, ओ लगा हुआ है, ऑक्सी एसिटिक एसिड। क्लियर है? Okay. Uses, it release pain and inflammation. Use सबका सेम है, अब तो रट गए होंगे। रूमेटॉइड आर्थराइटिस, हेडेक, सर दर्द, पेट दर्द, बदन दर्द, सब लिख दोगे, सब लिख देना, ठीक है। स्टेबिलिटी, स्टोरेज सब सेम है। फॉर्मुलेशन, टैबलेट, इंजेक्शन ना याद हो तो भी लिख देना, टैबलेट टैबलेट तो लिख ही देना, ठीक है ना। और ज्यादातर सबके जो पेन किलर है टैबलेट और इंजेक्शन आते ही आते हैं, ठीक है। एसिनेक, अल्जेसिया, अबेट और एक्लोनेक ऐसा, ठीक है। तो ये था हमारे पास इस चैप्टर के बारे में सारी बातें, ठीक है। मैं बच्चों भाई कोर्स जब हो जाएगा तो अब पेपर को कैसे अटेम्प्ट करोगे उसके बारे में भी बात करूंगा, ठीक है। कितना याद हो जाएगा ताकि बच्चा, कोई भी बच्चा किसी भी कारणवश रुके नहीं, उसका पेपर में एटलीस्ट अगर किसी वजह से पढ़ाई नहीं हो पाई है तो एटलीस्ट पास तो हो ही जाए। ये सारी बातें हम लोग करेंगे, लेकिन थोड़ा सा समय आने दो तब हम करेंगे आराम से। अभी क्या करना है, मैक्सिमम जितना हो सकता है पढ़ना है और रिवाइज करना है, ठीक है। और मैं फिर कह रहा हूं, मेरे को जरूर बताएं कि अगला सब्जेक्ट कौन सा स्टार्ट करना है। बच्चों की अभी तक जो डिमांड आई है वो फार्मास्यूटिक्स के लिए आ रही है, तो देख लो, क्योंकि एक बार जब मैं सब्जेक्ट को उठाकर शुरू कर दूंगा मैं फिर चेंज नहीं करूंगा, ठीक है ना। तो मेरे को कमेंट करके जरूर बताएं, मैं आज पक्के से ध्यान से पोस्ट डाल दूंगा एक, उस पर कमेंट जरूर करें कि अगला सब्जेक्ट कौन सा पढ़ना है, और मैं पूरी कोशिश करूंगा कि वो भी तुम्हारे कोर्स से सिलेबस जो टेस्ट आएगा उससे पहले हो जाए। तो तब तक क्या करना है, पढ़िए पढ़िए और पढ़ते रहिए। All the best.